Hello dear students, welcome to AEC Plus, a digital platform of advanced engineering classes. और आप हैं इस एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग के डिटेल लेक्चर सीरीज में, जहां पर हम अभी तक रॉ वाटर इंजीनियरिंग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। waste water engineering में हम लोगों ने waste water engineering में क्या-क्या होता है इसके बारे में हमने जाना, सिलेबस के बारे में जाना हम लोगों ने। हमने ये पढ़ा कि कैसे वेस्ट वाटर को कैटेगराइज किया जा सकता है, कैसे इसकी क्वांटिटी को एनालाइज किया जाता है, कैसे इसकी क्वालिटी पर काम किया जाता है और कैसे इसकी क्वालिटी को एनालाइज किया जाता है। उसमें से हम लोगों ने अभी तक ये पढ़ा कि जो इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, क्वालिटी कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, हमारे पास हमारे सीवेज की कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, इसमें से अभी तक हम लोगों ने पढ़ लिया है डिफरेंट डिफरेंट क्वालिटी पैरामीटर्स। उनमें से एक क्वालिटी पैरामीटर जो हमने डिटेल में पढ़ा वो था हमारे पास theoretical oxygen demand. So different kinds of demand that we have is basically chemical oxygen demand, theoretical oxygen demand, total organic carbon के रूप में हमने पढ़ा, biochemical oxygen demand हम पढ़ने वाले हैं। तो ये सब आज हमारे पास जो है वो टॉपिक ऑफ डिस्कशन होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। ये आपके पास एक शेड्यूल है आपका, जो कि आपको ध्यान रखना है, जो कि आपको ध्यान रखना है। यूट्यूब पर ये सारे क्लासेस आपको इस, इस टाइम पर मिल रही होंगी, मंडे टू फ्राइडे। सैटरडे को जितना आपने पढ़ा उसी के जितने भी डाउट्स आपके पास हो सकते हैं वो डाउट्स हम बेसिकली यहां पर आपके, और साथ ही साथ हम आपके लाइव क्वेश्चन प्रैक्टिस को यहां पर जो है वो सेशंस को लेकर आते हैं। इसी के साथ साथ हर संडे को we basically deal in the marathon classes, जो कि आपके पास होने वाली एग्जाम से पहले हम आपको उस एग्जाम के लिए बहुत बढ़िया तरीके से रेडी कर सकें। साथ ही साथ ये कुछ बेसिक सी इंफॉर्मेशन है मेरे बारे में। चलिए बढ़ते हैं आज के सेशन में। तो लास्ट क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था कि theoretical oxygen demand क्या होती है। अगर आपको ये पता हो कि किस तरह का ऑर्गेनिक मैटर आपके सिस्टम में है और कितनी क्वांटिटी में है, तो उसे कंप्लीटली डीकंपोज करने में या उसे कंप्लीटली ऑक्सीडाइज करने में कितने ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होगी, आप ये इक्वेशंस की मदद से निकाल सकते हो। और ऐसे टाइम पे जो ऑक्सीजन की डिमांड निकल कर आती है, जो ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट निकल कर आती है, उसे कहते हैं theoretical oxygen demand. आज वही वापस से टॉपिक हम एक क्वेश्चन के थ्रू स्टार्ट करने वाले हैं। अगर आपको पूछा जाए find theoretical oxygen demand for 300 gram of glucose decomposition, तो इसके लिए लास्ट क्लास में जो हम लोगों ने इक्वेशन लिखी थी उसी को मैं दोबारा रिपीट कर दे रहा हूं कि आपके पास अगर C six H twelve O six का ग्लूकोज दे रखा हो, इसी में अगर आप सिक्स टाइम्स ऑफ ऑक्सीजन यहां पर इसे दें तो ही ये हमारे पास कंप्लीटली ऑक्सीडाइज हो पाएगा, जिसमें कि हमारे पास ये बनेगा सिक्स टाइम्स ऑफ CO2 और साथ में सिक्स टाइम्स ऑफ H2O। हमारे पास लास्ट क्लास में हम लोगों ने सीखा था कि इसे हम क्या लिखते हैं, one mole of, one mole of glucose requires six moles of oxygen for its complete decomposition, for its complete decomposition. ठीक है, अगर मैं इसे कहना चाहूं तो I can also write it as 180 gram of glucose requires 192 gram of oxygen for its complete decomposition. इतना हम लास्ट क्लास में जान चुके थे। We are also able to know कि एक gram of glucose requires 192 by 180 is equal to कितना होता है। इसी को जरा एक बार कैलकुलेट भी कर लेते हैं, because we are putting up some random values. तो 192 divided by 180, this comes out to be 1.067 gram of oxygen for its complete decomposition. अब आपसे पूछा है कि अगर 300 ग्राम का ग्लूकोज हुआ तो कितना ऑक्सीजन चाहिए पड़ेगा? कुछ भी नहीं, 300 मल्टीप्लाई कर दो इसमें, तो 300 ग्राम ऑफ ग्लूकोज रिक्वायर्स कितना हो जाएगा ये हमारे पास 192 divided by 180 into 300 would come out to be as 192 by 180 into 300 would come out to be as 320 gram of oxygen for its decomposition. तो दुनिया में किसी भी तरह का ऑर्गेनिक मैटर अगर आपके पास हो, आप उस तरह के ऑर्गेनिक मैटर के लिए ये लिख सकते हो कि कितने ग्राम की क्वांटिटी को डीकंपोज, कंप्लीटली डीकंपोज करने के लिए कितने क्वांटिटी का ऑक्सीजन रिक्वायर्ड होगा। ऐसे ही अगर आप लिखना चाहो तो you can also calculate for is calculate the amount of theoretical oxygen demand for decomposition of 200 gram of methane. तो मीथेन के लिए आपको उसे ऑक्सीडाइज करने के लिए, कंप्लीटली डिकम्पोज करने के लिए कितने ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट पड़ेगी? कुछ भी नहीं करना है, आप सिर्फ लिख लो मीथेन को चाहिए ऑक्सीजन, तो मीथेन के साथ ऑक्सीजन लिखी, ये कन्वर्ट होगी किसमें? CO2 में कन्वर्ट हो जाएगी और H2O में कन्वर्ट हो जाएगा। बस करना क्या है, इक्वेशन बैलेंस करना है। आपके पास यहां पर आपको तीन ऑक्सीजन दिखाई दे रहे हैं, यहां पर आपके पास दो ही ऑक्सीजन है, तो अगर आपने इसको ट्वाइस ऑफ O2 कर दिया तो अब यहां पर चार हो जाते हैं, यहां पर तीन हो जाते हैं। अगर आपने इसको ट्वाइस कर दिया तो एक हो गया कार्बन आपके पास, चार हो गए हाइड्रोजन आपके पास, एक हो गया, सॉरी तीन हो गए आपके पास, सॉरी चार हो गए आपके पास ऑक्सीजन, और साथ में आपके पास कार्बन जो है वो एक एक कार्बन बन गया। हो गया हमारे पास इक्वेशन बैलेंस। क्या लिख सकता हूं इसको? I can write it as one mole of, one mole of methane requires 2 mole of oxygen for its decomposition, for its decomposition. वहीं पर अगर मान लो मैं इसको लिखना चाहूंगा तो एक मोल मीथेन का वेट कितना होता है, कार्बन है 12, हाइड्रोजन है 4, तो कितना है 16। 16 ग्राम ऑफ मीथेन रिक्वायर्स कितना ऑक्सीजन आ जा रहा है, ऑक्सीजन है 16, 16 दूनी 32, 32 दूनी 64, 64, तो 64 मोल ऑफ, या sorry gram, 64 gram of oxygen for its decomposition. वहीं पर what I can write it as, एक gram of methane requires 64, 64 divided by 16 equal to 4 gram of oxygen for its complete decomposition. और क्या लिख सकता हूं मैं, मुझे 200 ग्राम मीथेन के लिए पता करना है तो 200 ग्राम लिख दो इसको। 200 ग्राम ऑफ मीथेन रिक्वायर्स 200 into 4 equal to 800 gram of, of oxygen for its complete decomposition. तो आंसर निकल कर आ गया, 200 ग्राम का मीथेन आपके पास कंप्लीटली डिकम्पोज कराना है, 400 हमारे पास जो है वो, सॉरी 200 के बाद 4 गुना ज्यादा 800 ग्राम ऑफ हमारे पास हमें ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट पड़ेगी कंप्लीटली डिकम्पोज करने के लिए। I hope यहां तक पॉइंट क्लियर हुआ होगा। चलिए coming on to the next part. अगर आपसे पूछ ले 300 ग्राम बेंजीन की बात चल रही है तो फिर कितनी ऑक्सीजन चाहिए पड़ेगी? सिंपल सा फंडा है, सी सिक्स एच सिक्स होता है बेंजीन और बेंजीन को चाहिए ऑक्सीजन। ये जब आगे जाके कन्वर्ट होगा तो ये बनेगा किसमें, CO2 और H2O में। इसकी रिएक्शन जब बैलेंस करनी होती है तो what, what do I write it as, मैं इसे यहां पर लिखता हूं, I write it as 7.5, साढ़े सात मोल ऑक्सीजन का चाहिए पड़ेगा तब जाकर हमारे पास ये कंप्लीट डिकम्पोज होगा। कैसे पता चला? This is a complete balance equation, balance equation जरा देखते हैं। 6 कार्बन, तो यहां लगा दिया 6 कार्बन, ठीक है। हमारे पास हाइड्रोजन कितने वहां पर 6 है, यहां पर 2 है, 3 लगा दिया। ऑक्सीजन कितने हो गए, 6 दूनी 12, 12 और 3 15, ये रहे। 7.5 इंटू 2 कितना हो गया, 15, 15 ऑक्सीजन हो गया हमारे पास। So this is how you basically calculate कि आपके पास कितना ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होगी आपके इस बेंजीन के लिए। तो बेंजीन बताओ मुझे कितना होगा, 6 कार्बन है 12, तो 12 इंटू 6, 12 पंजे 60 और 72, 72, 72 and 6 comes out to be how much, 78। तो लिख सकता हूं इसको मैं 78 ग्राम ऑफ बेंजीन 78 gram of benzene requires कितना? तो ऑक्सीजन होता सोलह, सोलह दूनी बत्तीस और बत्तीस इंटू बत्तीस into seven point five comes out to be two forty, two forty gram of oxygen for its decomposition, for its decomposition. तो ये हमारे पास एक तरीका हो गया। क्या करना है? कुछ भी नहीं करना है। 300 ग्राम चाहिए ना, डायरेक्ट लिखते हैं 300 ग्राम ऑफ बेंजीन। अब तो सीख चुके हैं हम, ऑफ बेंजीन रिक्वायर्स, एक ग्राम बेंजीन को कितना चाहिए पड़ता? सिंपल सा फंडा है, 240 डिवाइडेड बाय 78, ये एक ग्राम के लिए चाहिए पड़ता, इंटू 300 कर दो तो आ जाएगा हमारे पास आंसर। कितना आ जाएगा, कर लेते हैं कैलकुलेट इसे। हमारे पास 240 into 78 into sorry divided by 78 into 300 comes out to be 927.923.07 gram of O2 for complete decomposition. Clear है बात इतनी? चलिए, तो ये एक तरीका था। चलो मुझे इतना सोच के बता दो, just tell me one thing, benzene में कार्बन कितने और हाइड्रोजन कितने हैं? बहुत सारे कार्बन और हाइड्रोजन बहुत कम। आपके पास मीथेन में हाइड्रोजन 4 गुना है कार्बन के रिस्पेक्ट में, मतलब कार्बन उतना ही कम है। यहां पर जरा देखो, कार्बन 6, हाइड्रोजन कितने हैं? 2 गुना हो गए ऑलमोस्ट। ऑक्सीजन भी है बहुत सारे, कार्बन की मात्रा बहुत कम है। कार्बन की मात्रा बहुत कम है बाकी सबके रिस्पेक्ट में, तो बॉन्ड थोड़े वीक बनते हैं। जब वीक बॉन्ड बनते हैं तो इन वीक बॉन्ड को ब्रेक करना बहुत आसान होता है। जितना आसान इन बॉन्ड को ब्रेक करना होता है, बैक्टीरिया उतनी ही आसानी से इसे डिकम्पोज कर पाता है, और जितनी आसानी से कर पाता है उतने कम समय में कर लेता है, और जितने कम समय में कर पाता है उसको उतनी ही कम ऑक्सीजन चाहिए पड़ती है। जरा देखो आप, 300 ग्राम के ग्लूकोज को डिकम्पोज करने के लिए उससे थोड़ी सी ही ज्यादा ऑक्सीजन चाहिए। 200 ग्राम के मीथेन को डिकम्पोज करने के लिए बॉन्ड्स चूंकि स्ट्रांग होंगे, 800 ग्राम की ऑक्सीजन चाहिए पड़ रही है। इसके भी अच्छे खासे बॉन्ड हमारे पास स्ट्रांग होंगे, 300 ग्राम के बेंजीन को कितना चाहिए? 923 ग्राम्स ऑफ आपके पास ऑक्सीजन चाहिए। ये एक तरीका था theoretical oxygen demand के थ्रू चीजों को समझना। अगले पे बात करते हैं total organic carbon. ये भी एक तरीका है, it is just another way to express कि आपके सिस्टम के अंदर कितने मात्रा का ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट है, ठीक है, in terms of its carbon content. कैसे समझें, एग्जांपल जरा देखिएगा।
Try to see the example. अगर आपने C six H twelve O six की बात करी, प्लस आपने सिक्स ओ टू करा और आपने इसको लिखा six C O two plus six H two O, तो आप ये कह रहे हो कि आपके इस एक मोल ऑफ ग्लूकोज में वन मोल ऑफ ग्लूकोज, इसके अंदर कार्बन कितना है? कार्बन कितने? छह कार्बन है, contains six moles of carbon in it. तो यही तो है, पूरे के पूरे ग्लूकोज में कार्बन कितना है, जितना ज्यादा कार्बन कंटेंट पूरी क्वांटिटी में, इसका मतलब वो उतना ही ज्यादा कॉम्प्लेक्स है। बात करो डायमंड की, डायमंड क्या है? डायमंड कार्बन ही कार्बन है, कार्बन ही कार्बन है। तो क्या डायमंड सड़ता है क्या? क्या डायमंड को आसानी से कुछ भी कर सकते हैं? कुछ नहीं कर सकते। स्ट्रॉन्गेस्ट मटेरियल कैसे पता चलेगा? हार्डेस्ट मटेरियल कैसे पता चलेगा? क्योंकि उसके साथ में कार्बन ही कार्बन है सिर्फ। तो one mole of glucose contain six moles of carbon in it. अगर मैं इसको और तरीके से समझूं तो I can also write it as 180 gram of glucose contains 6 mole carbon के हैं, तो कितना हो जाएगा? 6 इंटू ट्वेल्व कितना? 72 gram of carbon in it, 72 grams of carbon in it. अगर इसको लिखना चाहो तो I can also write it as 1 gram of glucose हमारे पास कंटेन करता है कितना? 72 बाय 180, कितना हो जाएगा ये? 0.4 gram of carbon in it. तो एक ग्राम के ग्लूकोज के अंदर कितनी मात्रा, एक ग्राम के ऑर्गेनिक मैटर के अंदर कितनी मात्रा कार्बन है, जितनी ज्यादा मात्रा कार्बन होगा वो उतना ही कॉम्प्लेक्स कहलाएगा, और जितना कॉम्प्लेक्स होगा उसके लिए उसको डिकम्पोज करना उतना ही मुश्किल भी होगा। ठीक है, जैसे कि अगर आगे देखें हमारे पास एग्जाम्पल एक हमने वहां ले लिया, एक एग्जाम्पल यहां ले लेते हैं, जैसे मीथेन वाला ले लेते हैं। तो एग्जाम्पल है हमारे पास C H four plus two O two produces क्या, two C O two plus twice of H two O. ठीक है, तो ये आपका बनता है मीथेन। मैं क्या लिखूंगा इसे, I will also write it as one mole of methane contains one mole of carbon in it. एक मोल मीथेन में एक मोल कार्बन होता है, मतलब 16 ग्राम ऑफ मीथेन कंटेन्स कितना, 12 gram of carbon in it. मतलब कि 1 ग्राम ऑफ मीथेन कंटेन्स बारह बटे सोलह, zero point seven five gram of carbon in it. मतलब कि एक मोल ऑफ सब्सटेंस के अंदर, एक मोल ऑफ ऑर्गेनिक मैटर के अंदर, एक मोल ऑफ कोई भी सब्सटेंस के अंदर कितनी मात्रा कार्बन है, जितनी ज्यादा क्वांटिटी का होगा वो उतना ही ज्यादा कॉम्प्लेक्स होगा, उसको डिकम्पोज करने में उतनी ही ज्यादा ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट भी होगी। सेम चीज यहां देख लो, आपके पास एक मोल ग्लूकोज में कार्बन कितना कम है, आपके पास एक मोल ग्लूकोज में कार्बन कितना कम है तो उसको ऑक्सीजन भी उतनी ही कम चाहिए। एक मोल मीथेन में कार्बन का परसेंटेज ज्यादा है तो उसको ऑक्सीजन भी उतनी ही ज्यादा चाहिए। ठीक है, हमारे पास यहां पर अगर हम बात करें जैसे फ्यू ऑफ द एग्जांपल्स, तो ये हमारे पास कहानी थी हमारे total organic carbon की। कैसे समझे इसको? Another way to express the organic matter present in the system in terms of its carbon content. जिसका कार्बन कंटेंट जितना ज्यादा वो उतने ज्यादा ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज करने के लिए ऑक्सीजन की डिमांड करेगा। क्या यहां तक की कहानी क्लियर है? If the point is completely clear till here, अगली वाली डिमांड पर चलते हैं। एक पढ़ चुके केमिकल Oxygen Demand, फिर पढ़ चुके हैं theoretical oxygen demand, एक पढ़ चुके हैं total organic carbon. अब हम आगे बढ़ते हैं on to the next part that we have, that is the biochemical oxygen demand. What does a biochemical oxygen demand refers to? तो अब जरा समझिएगा, आपके पास कोई एक सैंपल है, कोई आपके पास एक सैंपल है, किसका? सीवेज का सैंपल है। सीवेज का सैंपल आपने कहीं से उठाया, आपने कहा कि यार इस सीवेज के सैंपल को डीकंपोज करने के लिए हमें कितने ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है। तो हमने कहा पहले सीवेज का सैंपल तो बताओ कैसा है, सीवेज का सैंपल कैसा है। हमने कहा सीवेज के सैंपल में सिर्फ और सिर्फ बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर है। जैसे ही मैंने कहा बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर है, आपके दिमाग की बत्ती जली। आपने कहा सर ये लो काम बन गया अपना। क्या काम बन गया कि सर ऐसे में तो ये सारे के सारे ऑर्गेनिक मैटर को डीकंपोज बैक्टीरिया ही कर देगा। मैंने कैसे? बोले बैक्टीरिया को पसंद है ये बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर, बैक्टीरिया का खाना है। तो हमने कहा बैक्टीरिया खत्म कर देगा। बैक्टीरिया बोला हाँ पूरी तरीके से खत्म कर दूंगा। तो हमने कहा इसके लिए क्या लोगे? बैक्टीरिया ने कहा कुछ भी नहीं, इस पूरे ऑर्गेनिक मैटर को डीकंपोज कर तो दूंगा मैं, खा के खत्म तो कर दूंगा मैं इसको, लेकिन मुझे चाहिए ऑक्सीजन।
मैंने कहा कौन सी ऑक्सीजन चाहिए? तो उसने कहा मैं चीजों को खत्म करूंगा तो ऑक्सीजन मैं लूंगा ना। जनरली हम लोग पैसा लेते हैं, बैक्टीरिया क्या लेते हैं? ऑक्सीजन लेते हैं। बोले ऑक्सीजन दोगे तो इसको डिकम्पोज करूंगा वरना नहीं करूंगा। हमने कहा ठीक है भाई ले ले, कितना ऑक्सीजन चाहिए। उसने कहा ठीक है छोड़ दो ऑर्गेनिक मैटर मेरे सामने, मैं इसे खत्म करता चला जाऊंगा, जितनी ऑक्सीजन लगती चली जाएगी लेता चला जाऊंगा, आखिरी में तुम पता कर लेना कि इस पूरे ऑर्गेनिक मैटर को डीकंपोज करने के लिए मैंने कितनी ऑक्सीजन का यूटिलाइजेशन कर लिया, तुम्हारी निकल कर आ जाएगी biochemical oxygen demand. हमने कहा बहुत ही बढ़िया तरीका है। तो biochemical oxygen demand जो है वो क्या होता है हमारे पास, हमारे किसी भी सीवेज सैंपल की स्ट्रेंथ पैरामीटर को बताता है कि आपके इस सिस्टम के अंदर, इस पूरे सैंपल के अंदर, इस पूरे वेस्ट वाटर के अंदर कितना ऐसा ऑर्गेनिक मैटर है जिसको डीकंपोज करने के लिए बैक्टीरिया कितनी ऑक्सीजन का इस्तेमाल करेगा। तो देखो जरा, ऑर्गेनिक मैटर आपके पास ऑलरेडी है और उस ऑर्गेनिक मैटर को खाने के लिए बैक्टीरियाज भी हैं। वो बैक्टीरिया जब इसको खाना चालू करेंगे तो वो क्या करेंगे, वो कंज्यूम करेंगे क्या, ऑक्सीजन कंज्यूम करेंगे। ऑर्गेनिक मैटर कितने प्रकार का है? ऑर्गेनिक मटेरियल है, नाइट्रोजन कंटेनिंग ऑर्गेनिक मटेरियल है, नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया, बैक्टीरियाज भी हैं, नाइट्रोजन, अमोनिया, अमोनियम नाइट्रेट सब है, हर तरह का ऑर्गेनिक मैटर अवेलेबल है, जिन सबको ये बैक्टीरिया आसानी से खा सकते हैं। तो बैक्टीरिया किसी भी ऑर्गेनिक मैटर को जो कि बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर हो उसे डीकंपोज करने के लिए कितने ऑक्सीजन का कंजम्पशन करते हैं, वही उस पर्टिकुलर वेस्ट वाटर की biochemical oxygen demand निकल कर आती है। तो जब भी कोई आपसे कहे कि यार हमारे पास एक सीवेज सैंपल है, उसकी सीवेज सैंपल की जो बीओडी है वो बहुत कम है। मैंने कहा बीओडी बहुत कम है मतलब? आपने कहा सर बीओडी कम है मतलब कि उस सीवेज सैंपल की ऑक्सीजन की डिमांड ही कम है। मैंने डिमांड क्यों कम है, बैक्टीरिया नहीं है तुम्हारे पास। तो आपने कहा सर उस सैंपल के अंदर इतनी गंदगी नहीं है कि उतनी गंदगी के लिए उतना सारा बैक्टीरिया आए और उतनी सारी ऑक्सीजन कंज्यूम करे। मैंने कहा इसका मतलब किसी भी सैंपल की बीओडी की वैल्यू कम हुई मतलब वो ज्यादा गंदा नहीं है, मतलब वो लेस ऑर्गेनिक है, मतलब वो लेस पोल्यूटेड है। आपने कहा बिल्कुल सर। तो हमारे लिए कल को मुझे किसी भी सीवेज के सैंपल को बताना है कि सीवेज का सैंपल कितना ज्यादा खराब है, कितना ज्यादा गंदा है, मैं उसकी बीओडी वैल्यू निकालूंगा और बीओडी वैल्यू अगर हाई आई तो मैं कह दूंगा इसकी ऑक्सीजन डिमांड ज्यादा है, इसका मतलब इसमें उतनी ज्यादा गंदगी है और उतनी ज्यादा गंदगी को नष्ट करने के लिए उतने ही ज्यादा बैक्टीरिया की जरूरत पड़ेगी और उतने ज्यादा बैक्टीरिया उतनी ही ज्यादा ऑक्सीजन की डिमांड करेंगे। तो इसलिए हमारे पास ये high BOD refers to highly polluted sewage sample और लेस बीओडी मतलब लेस पोल्यूटेड सीवेज सैंपल। तो इसी को समझ सकते हैं कि हमारे पास it is the amount of oxygen required to carry out the decomposition of biodegradable organic matter only present in the system is referred as biochemical oxygen demand. BOD हम मैथमेटिकली और एक्सपेरिमेंटली दोनों तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं। BOD value represent the strength of sewage with respect to pollution by biodegradable organic matter. जितनी ज्यादा बीओडी की वैल्यू होगी उतना ही ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड हमारा सीवेज होगा, उतना ही ज्यादा पोल्यूटेड हमारा सीवेज कहलाएगा भी सही। तो हमारे पास बीओडी को पता कैसे करेंगे, टेस्ट कैसे करेंगे? सर सीओडी तो कर लिया, theoretical oxygen demand को इक्वेशन के थ्रू कर लिया, बीओडी कैसे पता करेंगे? चलिए वही देखते हैं कि बीओडी को कैसे पता किया जाता है हमारे इस तरीकों में। तो हमारे पास बीओडी को एक्सपेरिमेंटली पता करने के लिए चलिए चलते हैं हमारे मेथड के ऊपर। हम क्या करते हैं, सबसे पहले हमारा एक सीवेज सैंपल लेते हैं। हमने जो है यहां पर हमारा टेस्ट सैंपल लिया, हमने टेस्ट सैंपल लिया कुछ क्वांटिटी का, जिसका मैं वॉल्यूम लिखता हूं इक्वल टू एक्स एम एल, और हमारे इसको मैं लिखता हूं वॉल्यूम ऑफ टेस्ट सैंपल। ध्यान रखिएगा सारे नोटेशंस को। Volume of test sample X M L के बराबर है, और DO dissolved oxygen of test sample को मैं जो है वो कुछ भी आर्बिट्रेरी वैल्यू मान लेते हैं, तो उसे मैंने डीओ ऑफ टेस्ट सैंपल ही कह दिया, बस सिर्फ और सिर्फ मैंने उसे डीओ ऑफ टेस्ट सैंपल कह दिया। मुझे बताओ, आप कहीं से सीवेज का सैंपल उठाकर लेकर आए, उस सीवेज के सैंपल में आपको क्या समझ में आएगा कि सर सीवेज का सैंपल है मतलब पॉल्यूटेड रहा होगा, और इस पॉल्यूटेड वाले को नष्ट करने के लिए, डिकम्पोज करने के लिए शायद कोई बैक्टीरिया वहां पर प्रेजेंट होगा और वो ऑक्सीजन कंज्यूम कर रहा होगा, और ऑक्सीजन कंज्यूम कर रहा होगा तो हो सकता है शायद पूरी ही ऑक्सीजन कंज्यूम कर ले, और पूरी ही ऑक्सीजन कंज्यूम कर ले तो ऐसे केस में हमारे पास DO of test sample can be equal to zero, DO of test sample can be equal to zero mg per litre हो भी सकती है, और हमारे पास can not be equal to zero mg per litre हो भी सकती है। दोनों केस में कुछ भी हो सकता है, आइदर इक्वल टू और नॉट इक्वल टू, कुछ भी हो सकता है, ये आपको सोच के चलना है।
अब हमने टेस्ट सैंपल तो ले लिया, हमने उसकी डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन भी निकाल ली। कैसे निकाली? विंकलर मेथड से निकाली, जो हमने पहले ही पढ़ा है वाटर सप्लाई इंजीनियरिंग के अंदर। क्वांटिटी कितनी ली वो हमको पता है, ठीक है। आपने कहा सर क्या करें, बैक्टीरिया इसमें है या नहीं है, ऑर्गेनिक मैटर की डिमांड है या नहीं है, क्या करें समझ में नहीं आ रहा। हमने क्या काम करते हैं, कुछ भी नहीं पता है ना, एक काम करते हैं, इसमें मिलाते हैं कुछ साफ पानी जिसे कहते हैं एरेटेड वाटर। एरेटेड वाटर कितना मिला रहे हैं उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा अभी, जितना मिलाना इतना मिला दो, बस आप उस क्वांटिटी को ध्यान रख के चलिएगा। आपने वॉल्यूम ऑफ एरेटेड वाटर मिलाया, उसे आपने कह दिया वाई एम एल के बराबर। साफ पानी है, एरेटेड वाटर है, कितना है? एरेटेड वाटर है। तो जो एरेटेड वाटर होता है आपके पास, जब आप इसके डीओ की बात करते हो तो DO of aerated water almost कितना होता होगा? एकदम साफ पानी लेकर आए हो, जितनी मैक्सिमम ऑक्सीजन हो सकती है उतना ही तो होगा। क्या कहेंगे उसे? DO saturated, we call it as DO saturated. तो हमारे पास DO of aerated water comes out to be equal to DO of saturated water, इतना माना जा सकता है। सर जैसे दोनों चीजों को मिला देंगे क्या होगा भाई? जो भी किसी कम क्वांटिटी में किसी कम क्वांटिटी में किसी ज्यादा क्वांटिटी को मिलाते हैं तो उसमें होता क्या है? डाइल्यूशन होता है। तो हमारे पास this comes out to be referred as, ये बनता है हमारे पास हमारा डाइल्यूट सैंपल। डाइल्यूट सैंपल में हमारे पास, क्या मैं इसको सिलेक्ट करके कट करके कुछ कर सकता हूं क्या? सिलेक्शन नहीं हो पाएगा इसका, कट नहीं हो पाएगा ये, ठीक है। I have to use the same procedure only, ठीक है। डाइल्यूट सैंपल बनाया तो वॉल्यूम ऑफ डाइल्यूट सैंपल क्या बनेगा, which is equal to x plus y M L के बराबर, x plus y M L के बराबर। जो हमारे पास इन दोनों क्वांटिटी को मिलाया तो इसे कहते हैं डीओ मिक्स।
ये मिक्सचर बन गया हमारे पास। तो इस मिक्सचर का डीओ कैसे पता करेंगे? बात बड़ी सिंपल सी है। अगर मैं लिखना चाहूं कि मेरे पास volume of dilute sample into DO of mix, तो ये दोनों, ये वाली चीज कितनी थी उसका डीओ कितना था, ये वाली चीज कितनी थी उसका डीओ कितना था, दोनों को मिलाकर ही तो डाइल्यूट सैंपल बना है। तो इन दोनों के बीच की कुछ वैल्यू डीओ की, इसकी कुछ डीओ निकल कर आएगी। कैसे पता चलेगी? हाँ, इसको लिख सका, लिखा जा सकता है volume of test sample into DO of test sample plus volume of aerated water into DO of aerated water whole divided by, हमारे पास अभी तो कुछ भी नहीं है, ये वाली चीज कैसी थी, ये वाली चीज कैसी थी, दोनों मिलाकर ये बनाया तो ये मिक्स बन गया। अगर मैंने इसमें से उठाकर, इसमें से मैंने अगर उठाकर ये जो वीओ ऑफ डाइल्यूटेड सैंपल है, अगर इसको डिवाइड कर दिया वॉल्यूम ऑफ डाइल्यूट सैंपल, तो हमारे पास डीओ मिक्सचर निकल कर आ जाएगा। चूंकि अभी टेस्ट तैयार नहीं हुआ है, हमारा टेस्ट अभी हुआ नहीं है, टेस्ट अभी प्रोसीजर पे आगे नहीं बढ़े हैं, अभी तो सिर्फ सैंपल प्रिपरेशन चल रहा है। जब यहां तक पहुंचते तो ये कहलाती है हमारे टेस्ट प्रोसीजर की इनिशियल स्टेज। तो इसी को डीओ मिक्स को ही हम क्या कह देते हैं, we call this DO mix is equal to DO mix equal to DO, DO mix और डीओ इनिशियल। इसी को डीओ इनिशियल भी कहा जा सकता है। तो ये बात ध्यान रखिएगा, यहां पर जो आपका डीओ निकल कर आएगी, थोड़ा अच्छे से लिख लेते हैं इसे, इसकी जो डीओ रहेगी वो डीओ मिक्स कहलाएगी या फिर डीओ इनिशियल कहलाएगी, या फिर डीओ इनिशियल कहलाएगी। ऐसे में हमारे पास ये डीओ इनिशियल होती कितनी है, ये हमने यहां पर मेंशन कर ली। आप चाहे डीओ मिक्स कह लो या चाहे डीओ इनिशियल कह लो, both are one and the same thing. Sir इतना करने के बाद क्या क्या करेंगे अब? यार देखो सिंपल सी चीज है, तुम्हें ऐसा लग रहा था कि ये हमारा पास वेस्ट वाटर का सैंपल है तो इसमें गंदगी हो सकती है, और गंदगी हो सकती है तो शायद इसमें उस गंदगी को नष्ट करने के लिए बैक्टीरिया भी हो सकते हैं। अब बैक्टीरिया कितनी गंदगी को कंज्यूम कर लेंगे, कितना ऑर्गेनिक मैटर खा लेंगे, कितना खत्म कर लेंगे, कितनी ऑक्सीजन कंज्यूम कर लेंगे, कहां से पता करें? हमने क्या एक काम करते हैं, साफ पानी देते हैं जिसमें कितनी ऑक्सीजन है वो हमको पता है, हमने कितनी दी और कितनी क्वांटिटी का दिया वो हमको पता है। जब दोनों को मिक्स करेंगे तो मिक्सचर की डिजोल्व ऑक्सीजन निकल कर आ जाएगी।
अब एक काम करते हैं, इनको समय देते हैं कुछ कि लो भैया तुम लो ऑक्सीजन और अब बताओ खत्म करके इसको, देखता हूं कितनी खत्म कर लेते हो। बस वही देखना है कितनी खत्म कर लेते हो। अगर ये हम देख पाए कि कितनी खत्म कर ली, हम बता देंगे कि इनने इन्होंने इतने टाइम में इतनी ऑक्सीजन कंज्यूम कर ली, और जितनी ऑक्सीजन कंज्यूम करते हैं उसी के रिलेवेंट ही तो सिस्टम में ऑर्गेनिक मैटर पता चलता है, और वही तो बताएगा कि कितना ऑर्गेनिक मैटर है सिस्टम में, जिसको खत्म करने के लिए बैक्टीरिया ने कितनी ऑक्सीजन कंज्यूम कर ली। तो क्या करें इसे, we will put this into, अब टेस्ट प्रोसेस चूंकि चालू हो चुका है, will put this into incubator. Incubator, incubator के अंदर हम जो है वो टेम्परेचर रखते हैं 20 डिग्री सेल्सियस का। हम सैंपल को रखते हैं 5 दिनों के लिए, और इस इंक्यूबेटर के अंदर हमारा ये sample, this is the sample that we have. इस सैंपल में जितने भी बैक्टीरिया है ये सब बैक्टीरिया धीरे धीरे ग्रो करते चले जाएंगे, ऑर्गेनिक मैटर को कंज्यूम कर लेंगे और कंज्यूम करके ऑक्सीजन को खत्म कर देंगे। ऑक्सीजन को खत्म कर देंगे तो हम क्या करेंगे, हम फिर after five days, after five days हम सैंपल की डीओ फिर से चेक करते हैं। DO of sample is again tested and referred as DOF। उसे रेफर करते हैं डीओएफ के बराबर। क्या मतलब होता है इसका, इसी को समझते हैं। हमारे पास यहां पर हमारा जो अब 5 दिनों के अंदर what happened in 5 days, तो हमारे पास कुछ डीओ बीओडी कंज्यूम हुआ होगा। हमारे पास in 5 days of incubation of sample at 20 degree Celsius, some oxygen might have been consumed by bacteria. Therefore, biochemical oxygen demand BOD 5 day at the rate 20 degree Celsius is equal to हमारे पास कितना डीओ कंज्यूम्ड है और किस सैंपल में, तो into the dilution factor, into the dilution factor. ठीक है, तो हमारे पास यहां से ये पहला रिलेशनशिप निकल कर आता है। यहां पर हमारे पास here do consumed जो होता है is equal to कितनी डीओ पहले थी माइनस कितनी डीओ बाद में हो गई, कितनी डीओ पहले थी माइनस कितनी डीओ बाद में हो गई, इसका जो डिफरेंस है उसे कहते हैं डीओ कंज्यूम्ड। और here DF का मतलब होता है डाइल्यूशन फैक्टर, डीओ का मतलब होता है, डीएफ का मतलब होता है dilution factor. What does dilution factor refers to? तो डाइल्यूशन फैक्टर का मतलब होता है, तो यहां पर हमारे पास this DF can be referred as final volume of dilute sample divided by initial volume of Test sample, initial volume of test sample. चूंकि bod test करने का अपना एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर होता है, तो bod test करते वक्त हमारे पास जो फाइनल वॉल्यूम रखा जाता है which is usually equal to 300 ml के बराबर, यूजुअली 300 ml के बराबर होता है। कैसे लिखेंगे इसे और किस तरीके से लिखेंगे? फाइनल वॉल्यूम डाइल्यूट सैंपल कितना बनेगा? Volume of dilute sample divided by volume of test sample. इसी को लिखा जा सकता है volume of test sample plus volume of aerated water whole divided by volume of test sample. Dilute sample का जो वॉल्यूम है वो हमारे पास x plus y M L, मतलब टेस्ट सैंपल और एरेटेड वाटर दोनों का मिलाकर होता है। इसको हमने यहां पर इस तरीके से मेंशन कर लिया है। तो हमारे पास यहां पर जो पांच दिन की बीओडी है वो कैसे निकाली जाएगी, तो वो है हमारे पास DO consumed my into dilution factor, जो कि हमारे पास निकला था DO initial minus DOF into dilution factor के बराबर। क्या यहां तक की बात क्लियर है सभी को? Is the point clear till here? तो यहां पर हमारे पास आप जरा ध्यान रखिएगा, जितने भी मैंने टर्म्स यहां पर यूज किए सारे टर्म्स पता होने चाहिए कि आपके पास यहां पर ये है टेस्ट सैंपल का वॉल्यूम, यह है एरेटेड वाटर का वॉल्यूम, यह है डाइल्यूट सैंपल का वॉल्यूम, ये है आपका डीओ फाइनल, ये है डीओ इनिशियल, ये है डीओ ऑफ एरेटेड वाटर, ये है डीओ ऑफ टेस्ट सैंपल। ये सारे टर्म्स पता होने चाहिए, ठीक है। और इसी की मदद से हम जो है वो आसानी से कैलकुलेशन कर भी पाते हैं। अगर मैं कहूं आपसे कि आपके पास यहां पर ये जो आपका बीओडी का बीओडी आप कैलकुलेट करते हो एक्सपेरिमेंटली, तो एक्सपेरिमेंटली कैलकुलेट करते वक्त हमें ये ध्यान देना पड़ता है कि हमारे पास, चलिए इस वाले पॉइंट पर आते हैं, ये वाला पॉइंट हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी। यहां पर जरा देखिए आप क्या हुआ, क्या दिखाई दे रहा है आपको? ऑरेंज डॉट, ब्लैक डॉट और bacteria. What is orange dot? Is organic matter. Black क्या है? कुछ मात्रा की ऑक्सीजन। जब ये आगे चलेगा तो हमारे पास क्या होगा? हमारा ये डाइल्यूट सैंपल है, बैक्टीरिया भी है, ऑक्सीजन भी, ऑर्गेनिक मैटर भी। बैक्टीरिया क्या करेगा? ऑर्गेनिक मैटर को खाने के लिए ऑक्सीजन कंज्यूम कर लेगा। Micro organism oxidizes organic matter in the sample. फिर आखिरी में जब ये पूरी तरीके से हमारे पास खत्म हो चुका होगा, बैक्टीरिया भी मर चुके होंगे, खत्म बैक्टीरिया। तो कितनी ऑक्सीजन बची इसके अंदर अब सिस्टम में, पहले कितनी थी फिर बाद में कितनी बची है, पता करने के लिए हम टाइट्रेशन प्रोसेस विंकलर्स मेथड से पता कर लेते हैं। ये एक सिंपल सा प्रोसीजर था हमारे पास। BOD is determined by diluting the known volume of test sample. कहां है नॉन वॉल्यूम टेस्ट सैंपल? ये रहा नॉन वॉल्यूम का test sample. BOD is determined by diluting the known volume of test sample with the known volume of aerated water. कहां है? ये रहा आपके पास aerated water, known volume of aerated water, ठीक है। And determining the dissolved oxygen of the diluted sample. तो डाइल्यूटेड सैंपल की ऑक्सीजन को डिटरमाइन करना इंक्यूबेशन से पहले और इंक्यूबेशन के बाद। हमारे पास before and after incubating the sample for 5 days 20 degree Celsius. Normally 300 ml size की बॉटल ली जाती है फॉर द इंक्यूबेशन और लाइट के सारे सोर्सेज एक्सक्लूड कर दिए जाते हैं and all the sources of light are excluded from the incubator. क्यों भाई? अगर लाइट आ गई तो क्या हो जाएगा? यार देखो, लाइट आ गई तो, अगर लाइट आ गई अंदर अगर गलती से भी कुछ काई वगैरह जमी हुई हुई तो काई जो होती है, एल्गी जो होती है, वो हमारे पास सनलाइट के प्रेजेंस में ऑक्सीजन रिलीज करना चालू कर देती है। तो तुमने जो ऑक्सीजन डाली है इसमें, अगर वो ऑक्सीजन बैक्टीरिया ने कंज्यूम नहीं करी और जो अंदर से बनी वो कर ली तो तुम्हें तो पता चलेगा कि ऑक्सीजन कंज्यूम ही नहीं हुई, लेकिन अल्टीमेटली तो कंज्यूम करी इन्होंने, एरर आ जाते हैं। तो all the sources of light are excluded from the incubator in order to avoid the photosynthesis process during the test which may produce oxygen, which in terms, which in turn, which in turn gives the erroneous BOD value of the experiment. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हमारे पास यहां पर अगर हम इसी में आगे देखें तो हमारे पास ये पूरा 5 डे का इंक्यूबेशन कराकर बीओडी की फाइनल वैल्यू निकाली जा सकती है। बातें क्या ध्यान रखना है कि BOD in 5 days at 20 degree Celsius का मतलब क्या होता है? क्या 5 दिन के बाद कितनी ऑक्सीजन चाहिए? नहीं, 5 दिनों में बैक्टीरिया ने कितनी ऑक्सीजन कंज्यूम कर ली उसी को कहा जाता है BOD 5 day 20 degree Celsius. तो BOD in 5 days does not mean oxygen demand required after 5 days, but it means oxygen demand satisfied in 5 days. BOD bottle of 300 ml means final volume of dilute sample will be assumed to be taken as 300 ml if nothing is mentioned in the question. DO initial or DO mix refers to the DO of the mixture of the test sample and aerated water. और dilution factor is generally expressed in different forms. अलग-अलग फॉर्म्स में इसको एक्सप्रेस किया जाता है। कैसे एक्सप्रेस किया जाता है उसी पर विचार कर लेते हैं। हमारे पास अलग-अलग पॉइंट्स हैं इसके एक्सप्रेस करने के। पहला फैक्टर देख लेते हैं। Just let us see the first way. हमारे पास केस 1, if, if 280 ml of या if 10 ml of test sample is diluted by 290 ml of aerated water. 290 ml of aerated water. क्या मतलब हुआ, 10 ml के टेस्ट, 10 ml ऑफ टेस्ट सैंपल को, 10 ml ऑफ टेस्ट सैंपल को डाइल्यूट किया 290 ml ऑफ एरेटेड वाटर से। तो ऐसे केस में हमारे पास हम क्या लिख सकते हैं, therefore, therefore what we can write it is volume of test sample equal to 10 ml, volume of aerated water equal to 290 ml। इन दोनों से मिलकर हमारे पास वॉल्यूम ऑफ डाइल्यूट सैंपल कितना बनेगा, will be referred as 300 ml। तो यहां से हम क्या लिख सकते हैं, dilution factor will be equal to volume of dilute sample divided by volume of test sample, which is equal to dilute sample कितना बन गया, 300 ml, 30 के बराबर का हमारे पास डाइल्यूशन फैक्टर आ जाएगा। एक ये तरीका होता है। अनदर वे ऑफ एक्सप्रेसिंग कि हमारे पास हमने कैसे डाइल्यूशन किया है, केस 2 पे चलते हैं। Case 2, if 20 ml of test sample is diluted to 300 ml, तो जब ऐसा लिखा जाए कि टेस्ट सैंपल को 300 ml बना दिया गया, is diluted to 300 ml, किसके द्वारा, बाय एरेटेड वाटर, तो उसे 300 ml बना दिया गया, तो क्या लिखा जा सकता है, therefore volume of test sample बन जाएगा कितना, 20 ml, volume of aerated water कितना बन जाएगा, 300 ml माइनस 20 ml इक्वल टू 280 ml के बराबर। लेकिन चूंकि हम जानते हैं एंड डाइल्यूशन फैक्टर होता है volume of dilute sample divided by volume of test sample which is equal to 300 ml बटे 20 ml is equal to 15 के बराबर, comes out to be 15 times हमारे पास डाइल्यूशन हुआ है, 15 गुना डाइल्यूशन किया गया है, पिछले वाले में डाइल्यूशन 10 गुना किया गया था। ये अलग-अलग तरीके होते हैं कहने के, डाइल्यूशन फैक्टर निकलवाने के। केस 3 देखते हैं।
if 3% dilution is being done for BOD test, 3% dilution is being done for BOD test, तो इसका मतलब क्या होता है? देयरफॉर हम क्या कहते हैं, 3% dilution refers to 3 ml of test sample out of 100 ml of 100 ml of total sample. पूरे सैंपल के 100 ml में से, बिगड़ गया अभी, 100 ml of total sample. तो अगर मैं इसमें देखूं कि हमारे पास अगर 100 ml के टोटल सैंपल में से 3 ml का हमारे पास हमारा टेस्ट सैंपल होता है, तो यहां पर हमारे पास इसका मतलब क्या निकल कर आएगा? Therefore volume of test sample is equal to either you call it as 3 ml, either you call it as 3 ml और वॉल्यूम ऑफ डाइल्यूट सैंपल आप इसे लिखते हो 100 ml। या तो ये तरीका हो गया, या फिर और इसी को लिखें क्या भाई, डाइल्यूट सैंपल तो 300 ml का होना चाहिए ना, डाइल्यूट सैंपल 300 ml का होना चाहिए, तो इसमें मल्टीप्लाई किया इंटू थ्री, इसमें मल्टीप्लाई किया इंटू थ्री, क्या बन जाएगी quantities? The quantities would come out to be as, थोड़ा छोटा लिख दिया मैंने, और इंटू थ्री इंटू थ्री, तो ये बन जाएगी नाइन एम एल और 300 ml। अभी भी डाइल्यूशन फैक्टर निकालूंगा, अभी भी डाइल्यूशन फैक्टर निकालूंगा तो डाइल्यूशन फैक्टर क्या निकलेगा जरा देखो आप। Therefore dilution factor would be 100 बटे तीन या 300 बटे नौ, बोथ सेम, दोनों का मतलब क्या होता है, एक ही होगा। तो बात ध्यान रखिएगा कैसे अलग-अलग तरह से इंफॉर्मेशन शेयर की जाती है आपसे डाइल्यूशन फैक्टर निकलवाने के लिए। अगर हम बात करें आगे, हमारे पास कोई एक क्वेश्चन है कि इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जा सके। तो क्वेश्चन है हमारे पास, following observation are made on 4% dilution of waste water. देखो आगे question, DO of aerated water is this much, DO of original test sample is this much, DO of diluted sample after 5 day incubation is this much, calculate 5 day BOD at 20 degree Celsius. हमारे पास सॉल्व करना चालू करते हैं। Since it is asked BOD 5 day at the rate 20 degree Celsius, जो कि होती है हमारे पास DO initial minus DO final into dilution factor के बराबर। ये इक्वेशन 1 हो जाती है हमारे पास। क्या मुझे डाइल्यूशन फैक्टर निकालने का आता है? दे नहीं रखा लेकिन निकालना आता है। क्या डीओ इनिशियल निकालना आता है? बिल्कुल निकालना आता है, करते हैं एक एक करके। क्या डीओ फाइनल दे रखा है? हमारे पास सब दे रखा है। देखते हैं जरा कैसे। 0.8 mg पर लीटर। कोई हमारे पास एक और पार्ट है, डीओ इनिशियल दे नहीं रखा है, निकालते कैसे हैं, लेकिन डीओ इनिशियल निकालने से पहले डाइल्यूशन फैक्टर निकाल लेते हैं। डाइल्यूशन फैक्टर क्या होगा हमारे पास, volume of dilute sample divided by volume of test sample. 4% dilution का मतलब क्या होता है, डाइल्यूट सैंपल हो गया 100 ml और टेस्ट सैंपल कितना हो गया 4 ml। या फिर इसे क्या लिख सकते हैं, 300 ml या फिर 300 बटे, मतलब 3 से मल्टीप्लाई किया तो कितना हो जाएगा ये 12 ml। मतलब कि हमारे पास यही क्या लिखा हुआ है, यही लिखा हुआ है। डाइल्यूट सैंपल का मतलब क्या होता है, volume of aerated water plus volume of test sample whole divided by volume of test sample. इसका मतलब यहां से हमें पता चलता है कि हमारे पास वॉल्यूम ऑफ एरेटेड वाटर है हमारा कितना हो जाएगा, 300 में से 12 हटा दो, 288 ml, आप वॉल्यूम ऑफ टेस्ट सैंपल ले लो 12 ml, डाइल्यूशन फैक्टर हमारे पास यहां से निकल कर भी आ जाएगा। हमें तो वॉल्यूम ऑफ एरेटेड वाटर और वॉल्यूम ऑफ टेस्ट सैंपल की रिक्वायरमेंट है। कहां रिक्वायरमेंट है अब जरा देखते हैं। हम ये जानते हैं डीओ इनिशियल होता है DO of test sample into volume of test sample plus DO of into volume of diluted sample. बस कर, करना क्या है, वैल्यूज पुटअप करना है। क्या हमें डीओ ऑफ टेस्ट सैंपल पता है? DO of original test sample है 0.6 mg पर लीटर, लिख दो, पूरा पूरा नहीं लिखते, डायरेक्टली लिखेंगे। 0.6 इंटू, क्या वॉल्यूम ऑफ टेस्ट सैंपल पता है? ये रहा, प्लस क्या डीओ ऑफ एरेटेड वाटर पता है? डीओ ऑफ एरेटेड वाटर कितना? 3 mg पर लीटर। क्या वॉल्यूम ऑफ एरेटेड वाटर पता है? 288 divided by volume of dilute sample पता है क्या? 300 ml ले लो। जब 100 लोगे तो 4 लेना पड़ेगा, 12 ले रहे हो तो 300 लेना पड़ेगा। कितना आ जाएगा कर लेते हैं कैलकुलेट। पॉइंट सिक्स इंटू बारह मतलब सेवन पॉइंट टू और टू एटी एट इंटू तीन plus seven point two divided by तीन सौ, तो टू पॉइंट नाइन जीरो आ गया हमारे पास। अब जरा ये देखिए यूनिट का खेल, ये है एम जी पर लीटर, ये है एम एल, ये है एम जी पर लीटर, ये है एम एल और ये है एम एल। तो ऊपर का एम एल कॉमन लिया और एम एल से एम एल काटा, बचा एम जी पर लीटर, आंसर आएगा 2.90 mg पर लीटर। तो हमारे पास डीओ इनिशियल है, डीओ फाइनल है, डाइल्यूशन फैक्टर भी है। कर लेते हैं calculate. Therefore 20 degree Celsius is equal to DO initial है हमारे पास 2.90 माइनस 0.8 इंटू डाइल्यूशन फैक्टर है तीन सौ बट्टे बारह, आंसर कितना आ जाएगा? Answer would come out to be as 2.90 minus 0.8, 2.1 into 300 divided by 12, 52.6 mg पर लीटर। इतनी कुछ हमारे पास डीओ निकल कर आती है। एक बात ध्यान रखिएगा जो कि आपको गांठ बांध कर चलना है, दैट इज नोट के रूप में लिखिएगा। अगर हमारे पास if DO final during test comes less than 1 mg per litre, अगर फाइनल डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन 1 mg पर लीटर से कम निकल कर आए, test is discarded and result can not be determined. And फिर दोबारा टेस्ट करना पड़ेगा। ठीक है, क्यों इससे कम हो जाती है? तो कम हो गई, इतनी कम हो गई कि ऐसा भी हो सकता है क्या पता बैक्टीरिया को और ज्यादा लग रही हो लेकिन वो यूटिलाइज ही नहीं कर पा रहा हो, इतनी कम हो गई, इसलिए टेस्ट को डिस्कार्ड कर देते हैं। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हमारे पास if DO initial minus DO final का difference during test is less than 2 mg पर लीटर से कम होता है, उस केस में test is discarded and BOD cannot be BOD can not be determined. तो ये बात ध्यान रखिएगा कि टेस्ट हमारे पास डिस्कार्ड कर दिया जाता है, बीओडी डिटरमाइन नहीं की जा सकती उस केस में। क्यों यार? डीओ इनिशियल और डीओ फाइनल के बीच का जो डिफरेंस है वो दो एमजी पर लीटर से कम आ रहा है, इसका मतलब कोई ऑक्सीजन यूटिलाइज ही नहीं हो रही। तो क्यों नहीं हो रही? हमारा सिस्टम तो पूरा जो है वो खराब है, ऑर्गेनिक मैटर हमारा पूरी तरीके से सिस्टम में है, फिर क्यों नहीं हो रही? क्यों नहीं हो रही? क्योंकि उसका रीजन है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ी हो सकती है, इसलिए हम इस टेस्ट को डिस्कार्ड कर देते हैं। आई होप यहां तक समझ में आया होगा आपको। So so that's all for today. आज के सेशन में इतना ही। अगले सेशन में बात करेंगे कि बीओडी का डिटर्मिनेशन मैथमेटिकली कैसे कर सकते हैं। उसके लिए आपको अगले लेक्चर देखना पड़ेगा। तब तक के लिए ध्यान रखिएगा, SSC je 2023 के लिए we have already launched a batch जो कि रनिंग है, आप इसमें एनरोल कर सकते हैं अपनी प्रिपरेशन को बेहतर करने के लिए। स्टेट AEJE के एग्जाम्स की अगर आप तैयारी कर रहे हैं या करना चाहते हैं तो विजय बैच आप एनरोल कर सकते हैं। अगर आपका नॉन टेक्निकल पोर्शन कहीं पर भी वीक जा रहा है तो आप अपने नॉन टेक्निकल पोर्शन को बेहतर करने के लिए आप इस नॉन टेक के महापेक में अपने आप को एनरोल कर सकते हैं। और अगर आप SSC JE की प्रिपरेशन में ऑलरेडी आगे पहुंच चुके हैं तो आप उसके लिए SSC JE की टेस्ट सीरीज में अपने आप को एनरोल कर सकते हैं और अपने प्रिपरेशन को और बेहतर कर सकते हैं। And at last, thank you very much every one of you for joining in this session up till here. मिलते हैं अगले लेक्चर में। Till then, good bye.